हाँ भाई सामने देखिए, ये हमारा नया चैप्टर स्टार्ट है, animal_kigdom, प्राणी जगत। और प्राणी जगत की अगर हम बात करें तो ये जो चैप्टर है वो प्लांट से रिलेटेड नहीं है अभी, ये प्राणियों से रिलेटेड है। अगर प्लांट के ग्रुप बनाए जाते हैं तो प्राणियों के भी ग्रुप बनाए जाते हैं और उनका वर्गीकरण किया जाता है। तो animal_kigdom आपको यही बताता है कि प्राणियों को किस आधार पे बांटा जाता है। दुनिया के अंदर different type of animal present है, विभिन्न प्रकार के प्राणी हैं और सब अलग-अलग है, लेकिन उनमें कुछ आधारभूत समानताएं पाई जाती हैं। यह बात आपने फर्स्ट चैप्टर से पढ़ी थी कि जीवों के अंदर आधारभूत समानताएं पाई जाती हैं ताकि हम उनका एक, एक संघ बना सकें, एक क्लास उनकी तैयार कर सकें। ठीक है, तो इसी प्रकार से अगर हम प्राणियों की बात की जाए तो उन प्राणियों में भी आधारभूत समानताएं हैं, जैसे कोशिका की व्यवस्था, शारीरिक सममिति, प्रगुहा की प्रकृति, उनका पाचन तंत्र, उनका परिसंचरण तंत्र, उनके जनन तंत्र की रचना। ठीक, अगर आप कोशिका की व्यवस्था की बात करें तो उनमें जो कोशिकाओं का अरेंजमेंट है, अगर मान लो, ये एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, ऐसा है नहीं, मान लो कि अमीबा है, वैसे अमीबा तो एक कोशिका है, लेकिन सपोज दैट अमीबा के कोशिकाओं की व्यवस्था हमारी तरह होती, यानी उसमें ज्यादा कोशिका होती और हमारी तरह होती, तो हमें और अमीबा को एक क्लास में आसानी से रखा जा सकता था कि भाई उसके अंदर भी कोशिकाओं की व्यवस्था ऐसी है और हमारे अंदर भी कोशिकाओं की व्यवस्था ऐसी है, तो अरेंजमेंट ऑफ सेल के आधार पे किया जा सकता है। अगर शारीरिक सममिति, सममिति आप जानते हो कि किसी एक्स से उसको काटने पर वो बराबर भागों में आए या नहीं आए, उसको सममिति कहेंगे। ऐसा आपने फूलों के अंदर भी देखा, त्रिज्या सममिति, एक व्यास सममिति, और ऐसा यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो प्रगुहा की प्रकृति, ये प्रगुहा की प्रकृति इसको हम डिटेल से पढ़ेंगे कि इनके अंदर सिलोम पाई जाती है।
और वो मेसोडर्म से आश्रित होती है नहीं होती है। एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म लेयर लेकर चलेंगे हम यहाँ पर, उनसे बात करेंगे। इनका पाचन तंत्र क्या पूर्ण रूप से हमारे समान है या फिर कुछ समानताएं रखता है या अल्प विकसित है, उसी आधार पे हम कैटेगरी बना सकते हैं। इनमें परिसंचरण तंत्र, देखो दुनिया में परिसंचरण तंत्र तो दो ही प्रकार का होता है, खुला और बंद। तो जिनमें बंद पाया जाता है उनको एक कैटेगरी में रख दिया जाता है, जिनमें खुला पाया जाता है उनको एक कैटेगरी में रख देते हैं। इनके जनन तंत्र की रचना, क्या जीवों के जनन तंत्र की रचना समानता दर्शा रही है या नहीं दर्शा रही है, उनमें शुक्राणु बन रहे हैं नहीं बन रहे हैं, तो इस आधार पे हम इनका वर्गीकरण कर सकते हैं। ठीक है, कोशिका की व्यवस्था, शारीरिक सममिति, प्रगुहा की प्रकृति, इनका पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र और जनन तंत्र की रचना। अगर हम बात करें सबसे पहले कोशिका की व्यवस्था, इसी चीज को हम कह रहे हैं संगठन का स्तर। या तो आप कह दो कोशिका की व्यवस्था, या फिर आप कह दो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ बॉडी, बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन मतलब संगठन, शरीर का संगठन। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो जीवों के शरीर का संगठन चार तरीके से बताया गया। जीवद्रव्य स्तर पर, कोशिकीय स्तर पर, उत्तक स्तर पर, अंगतंत्र स्तर पर। जीवद्रव्य स्तर पर, उत्तक स्तर पर, कोशिकीय स्तर पर और अंगतंत्र स्तर पर। देखो, अगर हम बात करें अमीबा की, किसकी बात करें? अमीबा की अगर हम बात करें तो अमीबा सूक्ष्म जीव है भाई। कैसा जीव है? और आ-, आप इसको अगर माइक्रोस्कोप से देखते हो तो आपको ये ऐसे टेढ़ा मेढ़ा दिखाई देगा। इसकी अनियमित पहचान होती है, नियमित नहीं होता है। सभी अमीबा आपको एक ही पोजीशन के नहीं मिलेंगे, अनियमित होते।
अब आप बोलोगे सर इसके शरीर में कितनी कोशिका है? यह खुद ही एक कोशिका से बना हुआ है, यह खुद ही एक कोशिका से बना हुआ है। तो ये तो इसका केंद्रक और ये इसका, ये इसका केंद्रक का द्रव्य हो गया और ये इसका कोशिका का द्रव्य हो गया। तो केंद्रक का द्रव्य और कोशिका का द्रव्य दोनों मिलकर बनाते हैं भाई जीव द्रव्य। तो बताओ प्रोटोजोआ संघ के जो सदस्य हैं उनको हम किस आधार पे बांटेंगे? शारीरिक संगठन क्या बताएंगे? जीव द्रव्य आधार पे, क्योंकि उनके अंदर कोशिका ही एक है। कितनी कोशिका है? एक ही कोशिका है। तो हम क्या बोले कि उनमें उत्तक बनेंगे? नहीं बनेंगे। क्या बोले? इनमें अंग बन जाएंगे? नहीं बनेंगे। है ही एक कोशिका। अपना सारा काम अमीबा अपना सारा काम एक ही कोशिका से करता है। उसके पास ना तो पाचन तंत्र है, ना उसके पास जनन तंत्र है, ना उसके पास श्वसन तंत्र है, ना उसके पास कोई और सिस्टम बॉडी का है, तंत्रिका तंत्र है, कुछ नहीं है उसके पास। वो सारा काम एक ही कोशिका से करता है। जनन उत्सर्जन सब कुछ एक ही कोशिका से करता है वो। तो इस प्रकार का संगठन जो होता है वो जीवद्रव्य स्तर का होगा। कौन सा होगा? अब हम बात करें कोशिकीय स्तर का, जैसे पोरीफेरा संघ के प्राणी। कौन से संघ के प्राणी? इसमें एक एग्जाम्पल दे रखा है स्पंज। इनके अंदर कोशिकाएं पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं? लेकिन कोशिकाएं आपस में अरेंज होकर उत्तक नहीं बनाती। कोशिका तो होती है लेकिन अरेंजमेंट करके क्या नहीं बनाती? उत्तक नहीं बनाती। तो इस स्तर को हम क्या कहेंगे? कोशिकीय स्तर। अब इस कोशिकीय स्तर में जब उत्तक बन ही नहीं रहे तो क्या इसके अंदर अंग बनेंगे? नहीं बनेंगे। क्या इसके अंदर अंग तंत्र बनेगा? नहीं बनेगा। और क्या इसके अंदर स्पष्ट पहचान रहेगी क्या? जैसे सिर, वक्ष, उदर, हाथ, पैर, ऐसा कुछ स्पेशल, स्पेशल इसकी आइडेंटिफिकेशन रहेगा क्या? हमारी तो रहती है। सिर अलग है, धड़ अलग है, पैर अलग है, हाथ अलग है, हमारी पहचान तो अलग होती है।
होती कि नहीं होती? क्या इनकी ऐसी पहचान हो सकती है? नहीं। तो ये पोरीफेरा संघ के सदस्य कहलाएंगे। कौन से संघ के सदस्य? पोरीफेरा संघ में कोई हजारों से ज्यादा आपको जीव मिलेंगे, हमने तो सिर्फ एक का ही नाम लिखा। क्या? स्पंज या स्पॉन्जिला, स्पॉन्जिला भी उदाहरण देते। उत्तक स्तर, जब कोशिकाएं प्रेजेंट हों और आपस में अरेंज होकर टिश्यू बना ले तो क्या कहलाएगा? उत्तक। हाँ, उत्तक बनते हैं तो कुछ पहचान हो सकती है, लेकिन कंप्लीटली नहीं कह सकते कि इनमें पाचन तंत्र पूर्ण विकसित होगा, इनमें जनन तंत्र पूर्ण रूप से विकसित होगा। कुछ पहचान हो सकती है लेकिन कंप्लीटली नहीं कह सकते कि इनमें सारी पहचान मिलेगी। तो जब जीव की कोशिकाएं आपस में अरेंज होकर उत्तक बना लेती है तो उसको हम क्या बोलेंगे? उत्तक की स्तरीय। इनमें श्रम विभाजन पाया जाता है भाई। क्या पाया जाता है? श्रम विभाजन क्या होगा? अरे उत्तक बन गए तो अलग-अलग उत्तक अलग-अलग काम करने के लिए रूपांतरित हो जाएंगे, तो श्रम विभाजन हुआ कि नहीं हुआ? श्रम विभाजन जैसे हमारे अंदर पाया जाता है, हमारा पाचन तंत्र पचाने का काम करता है, श्वसन तंत्र सांस लेने का काम करता है, करता है ना, पेशीय तंत्र चलाने का काम करता है, करता है ना, कंकाल तंत्र हमें सहारा देता है, स्थिर रखता है, करता है ना। तो सभी अपना अपना काम कर रहे हैं, तो इसमें श्रम विभाजन हुआ कि नहीं हुआ? श्रम यानी परिश्रम, कौन सा श्रम विभाजन हुआ? अगर हम इसकी बात करें कर रहे हैं, इसके अंदर क्या होगा? उत्तक तो बन जाएंगे, लेकिन उत्तक जो होते हैं वो अलग-अलग काम करने के लिए अंग बना लेंगे भाई। क्या बना लेंगे? और बहुत सारे अंग आपस में मिलकर क्या बना लेंगे? अंग तंत्र। क्या बना लेंगे? ऐसा सिस्टम आपको किसमें देखने के लिए मिलेगा? क्या हमारे अंदर है? बिल्कुल राइट, ऐसा सिस्टम हमारे अंदर है ना, तो अंग तंत्र स्तर का पाया जाता है। कि कैसे स्तर का? कि हमारे अंदर अलग-अलग अंग मिलकर आपस में एक सिस्टम बनाते हैं। इनमें हमारे अंदर श्रम विभाजन होता है क्या? तो आप ये बात भी लिख सकते हो कि इनके अंदर क्या पाया जाता है? श्रम विभाजन पाया जाता है। प्लेटीहेलमिन्थीस संघ के सदस्य हो गए, एस्केलमिन्थीस संघ के सदस्य हो गए, और कशेरुकी प्राणी ये हमारी बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? तो ये कॉमन सी बातें थी, कोई ज्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं है। इसके बाद में अगर हम आगे बात करें तो ये जो बात है animal_kigdom, किंगडम में ये ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम की बात है भाई।
अपनी बॉडी के अंदर ब्लड जो होता है वो सर्कुलेट नहीं होगा तब तक बात नहीं बनेगी, मर जाएंगे हम। हमारी बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेट नहीं होगा तो मर जाएंगे ना, मर जाएंगे, क्योंकि सर्कुलेट होगा तभी वो कहां तक पहुंचेगा, हार्ट तक। और हार्ट तक पहुंचे नहीं, वैसे सर्कुलेट करवाने का मुख्य दावेदार कौन होता है, हार्ट ही होता है, क्योंकि वो क्या करता है, ब्लड को पंपिंग करता है, ठीक है। तो जीवों को ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर दो भागों में बांटा गया है, एक तो ओपन, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम और एक क्लोज्ड। ओपन खुला रक्त परिसंचरण तंत्र और बंद रक्त परिसंचरण तंत्र। तो हमारे अंदर कैसा पाया जाता है? बंद। जब रक्त रक्त वाहिनियों, शिराओं, केशिकाओं में बहता है तो कैसा कहलाएगा? बंद रक्त परिसंचरण तंत्र। और इनमें न बहकर किसी गुहा के अंदर रहता है तो कैसा कहलाएगा? खुला रक्त परिसंचरण तंत्र। जैसे किसी छोटे जीव की हम बात कर लें, जैसे मान लो किसी कीट की बात कर लें, आर्थ्रोपोडा संघ के किसी भी जीव की बात करें अगर हम में, तो अगर आप उनको काटोगे तो आपको कोई ऐसे नशे वगैरह कुछ नहीं दिखेंगे आपको। हाँ, ब्लड के रंग के आधार पे भी बांटा गया है, लेकिन यहाँ पे नहीं है। कुछ जीवों में ब्लड का रंग डिफरेंट होता है, हमारे अंदर कैसा होता है? लाल। तो खुला परिसंचरण तंत्र जो ऐसा परिसंचरण तंत्र कि जिसमें रक्त रक्त वाहिनियों में नहीं बहता है, और बंद रक्त परिसंचरण तंत्र ऐसा परिसंचरण तंत्र जिनमें रक्त रक्त वाहिनियों, शिराओं, धमनियों में बहता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो प्राणी में जगत की अगर हम आगे बात करें तो सममिति के आधार पर हम जीवों को देखेंगे। सममिति के आधार पर जीवों को तीन भागों में बांटा गया है, और ये बात हमारे पहले भी आ गई थी फूलों के अंदर। ये कुछ वैसा ही प्रोसेस है, कोई नई चीज हटकर नहीं आई है, ठीक है। तो देखें अमीबा, देखो अमीबा की हमने पहले भी बात की बच्चों, और अमीबा जो है आप उसको किसी भी कट से, किसी भी तल से उस पर कट लगाओ, वो दो बराबर भागों में नहीं बट सकता। चाहे आप इसको ऐसे काटो, चाहे ऐसे काटो, चाहे ऐसे काटो, उसके दो बराबर भाग नहीं हो सकते, क्योंकि वो खुद ही कैसा है, अनियमित। तो जब वो नियमित ही नहीं है तो कैसा उसमें कैसा पाया जाएगा, असममिति। कैसी पाई जाएगी उसमें?
अरीय सममिति वो ही है त्रिज्या सममिति। कुछ सिलेंट्रेटा संघ के जीव जैसे कुछ ऐसे इस प्रकार से है, ऐसा आपको डायग्राम दे रखा है, ठीक है। आप केंद्र से गुजरने वाली किसी भी अक्ष से उसको काटो, वो दो बराबर भागों में कट जाएगा, लेकिन वो लाइन होनी चाहिए केंद्र से गुजरने वाली, उसके सेंटर नहीं, उसके अक्ष से गुजरने वाली होनी चाहिए, तो वो दो बराबर भागों के अंदर कट जाएगा। किसके अंदर? जैसे आप स्टारफिश की बात करें, स्टारफिश जो होती है ना, उसको आप केंद्र से गुजरने वाली रेखा से दो बराबर भागों में बांट सकते हो, केंद्र से गुजरने वाली, बाकी आप उसको नहीं बांट सकते। द्विपार्श्व सममित, ये सममिति ऐसी है कि इसमें एक ही तल द्वारा, एक ही तल द्वारा, एक प्लेन द्वारा, प्लेन यानी तल होता है, जीव को सिर्फ दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है एक तल द्वारा। वो स्पेशल होता है, ऐसा नहीं हर किधर से लगा दोगे आप, इसमें तो लगता ही नहीं, इसमें किधर से भी लगाओ, और इसमें एक ही तल द्वारा। जैसे आप हम बात करें तो आर्थ्रोपोडा संघ के प्राणी हो गए, जैसे आपके यहाँ पे दिखा रखा होगा कुछ केकड़े जैसा, केकड़ा ही है ना, तो केकड़े को आप द्विपार्श्व सममित प्राणी कहोगे। हम कैसे जीव हैं? द्विपार्श्व सममित। आप ऐसे काटो, दो बराबर भाग नहीं बता सकते, हाथ ऊपर चले गए, पैर नीचे चले गए, लेकिन आप यूं काटो, एक हाथ इधर आ गया, एक इधर आ गया, एक पैर इधर, एक पैर, एक आंख इधर चली गई, एक आंख इधर। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, क्लियर? तो अभी हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। ओके।